संसदीय दल की पहली ही बैठक में नीतीश कुमार ने अपने रंग दिखाना शुरू कर दिया है। आपको बता दें, नीतीश कुमार की पार्टी चिराग पासवान के साथ खड़ी हो गई है। आलम तो ये हो चुका है कि बैठक में भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के सामने एनडीए के घटक दल इंडिया ब्लॉक को सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। जी हाँ, चौंकिए मत, खबर है। खबर देखिए जागरण की, इसमें लिखा भी हुआ है कि भाजपा नेताओं के सामने JDU ने मिलाया विपक्ष के सुर में सुर, संसदीय समिति की पहली बैठक में उठा दी बड़ी मांग। तो ये खबर जब से निकलकर सामने आई है उसके बाद से तो बवाल मच गया है, क्योंकि नीतीश कुमार ने दूसरी पार्टियों के साथ गठबंधन करने का ऐलान भी कर दिया है। तो कैसे चिराग और नीतीश एक साथ आ गए हैं और भारतीय जनता पार्टी को तगड़ा झटका लगा है, उस पर आएंगे, लेकिन उसके पहले JDU ने कितना बड़ा खेल कर दिया है खबर दिखाते हैं। देखिए जागरण की खबर में आगे लिखा हुआ है कि अन्य पिछड़ा वर्ग कल्याण संबंधी संसदीय समिति की पहली बैठक में जातिगत गणना का मुद्दा उठा। कांग्रेस, टीएमसी और द्रमुक के सदस्यों ने जातिगत गणना पर चर्चा करने की मांग की है। मतलब कि विपक्ष के जो दल हैं उनकी मांग है कि जातिगत गणना पर चर्चा हो, लेकिन गजब तो तब हो गया जब भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के सामने JDU ने भी यही मांग रख दी है और तो और इंडिया गठबंधन को सपोर्ट कर दिया है। देखिए इसमें आगे खबर में लिखा हुआ है कि इस बीच उन्हें केंद्र सरकार में सहयोगी JDU का भी साथ मिला। बता दें JDU पूरे देश में जातिगत गणना कराने की पक्षधर है। बिहार में जातिगत गणना हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं पहले तो चिराग पासवान और अब नीतीश कुमार भी अपने रंग बदलते हुए नजर आ रहे हैं। पहले किस तरीके से चिराग पासवान ने rahulgandhi और akhileshyadav का सपोर्ट करते हुए जातिगत गणना की बात की, आप जानते हैं। अब आप देख सकते हैं कि पूरा का पूरा खेल तब पलट गया है जब JDU भी इंडिया ब्लॉक के सपोर्ट में आ गई है। और तो और अब खबरें भी निकलकर सामने आई है। खबर देखिए आज तक कि इसमें लिखा भी हुआ है कि चिराग के बाद अब JDU की भी जातिगत जनगणना पर इंडिया ब्लॉक के साथ खड़ी दिखी। ओबीसी कल्याण समिति की बैठक में उठा है मुद्दा। तो एनडीए में किस तरीके से दरार दिखाई दे रही है, कैसे एनडीए के ही नेता आपस में भिड़े जा रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी का जबरदस्त विरोध किया जा रहा है, इंडिया ब्लॉक को सपोर्ट किया जा रहा है, आप इन खबरों से अंदाजा लगा सकते हैं। JDU ने अपने रंग बदलना शुरू कर दिया है। नीतीश कुमार चुपचाप अपने कदम बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं। कई ऐसे मौके निकलकर सामने आए कि नीतीश कुमार ने बगावती सुर अपनाए हैं। पहले तो आप अच्छे से जानते हैं कि कैसे नीतीश कुमार नीति आयोग की दिल्ली में चल रही बैठक में मोदी की मीटिंग में शामिल नहीं हुए। उसके बाद बिहार में मीटिंग बुला ली। अब इस मीटिंग में बड़े-बड़े फैसले ले लिए गए हैं और क्या फैसले लिए गए हैं वो एक-एक करके निकलकर सामने आ रहे हैं। तो नीतीश कुमार ने वक्फ बोर्ड संशोधन बिल से लेकर कैसे हर एक मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी को फंसाने का काम किया है, आपको मैं एक एक करके बताती हूँ। सबसे पहले आप खबर देखिए हिंदुस्तान की। देखिए इसमें लिखा हुआ है कि वक्फ बोर्ड बिल पर नीतीश ने मारा बैक गियर, जेपीसी में मुसलमानों की चिंता उठाएगी JDU. तो पहले तो जब सदन में पेश किया गया तब JDU ने विरोध कर दिया। उसके बाद जो वक्फ बोर्ड संशोधन बिल है, मोदी सरकार के कार्यकाल का पहला बिल है, उसे जेपीसी को भेज दिया गया। और अब आप देख सकते हैं कि नीतीश कुमार ने जेपीसी में भी बैक गियर लगा दिया है। नीतीश कुमार की पार्टी ने साफ कह दिया है कि हम जेपीसी में भी इस बिल को सपोर्ट नहीं करेंगे और तो और मुसलमानों की चिंताएं उठाई जाएंगी। तो पहले संसदीय दल की जो बैठक हुई उसमें JDU ने इंडिया ब्लॉक को सपोर्ट किया और अब आप देख सकते हैं कि जेपीसी की भी बैठक में इंडिया ब्लॉक को JDU सपोर्ट करती हुई नजर आ रही है। इतना ही नहीं, नीतीश कुमार ने तो आरक्षण को लेकर भी मोदी सरकार पर दबाव बनाना शुरू कर दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से डिमांड कर दी है कि बिहार के जिस आरक्षण को हाई कोर्ट ने कैंसिल कर दिया है, सुप्रीम कोर्ट ने कैंसिल कर दिया है, उसे संविधान संशोधन के जरिए लागू कर दिया जाए, क्योंकि नीतीश कुमार बिहार विधानसभा चुनाव के ठीक पहले वहां की पब्लिक को बड़ी सौगात देना चाहते हैं। किस तरीके से JDU को हाशिए पर ढकेल दिया गया है ये किसी से छुपा हुआ नहीं है, क्योंकि स्पेशल स्टेटस तो मिला नहीं है और तो और मंत्रालय के नाम पर भी JDU को झुंझुना पकड़ा दिया गया है। इस सब के बीच नीतीश कुमार खेला कर रहे हैं। नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी पर दबाव बना रहे हैं। नीतीश कुमार अपने रंग बदलते हुए नजर आ रहे हैं। वक्फ बोर्ड संशोधन बिल से लेकर आरक्षण पर दबाव बनाया जा रहा है और अब तो जातिगत जनगणना को लेकर भी डिमांड रख दी गई है। तो नीतीश कुमार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिए गए सपोर्ट के बदले कैसे एक एक पाई का हिसाब लेते हुए नजर आ रहे हैं, एक एक खबर अपने आप में साफ कर रही है। और इतना ही नहीं है, नीतीश कुमार ने दबाव तो इतना तगड़ा बनाना शुरू कर दिया है कि वो दूसरे घटक दलों के साथ एक एक करके गठबंधन करते जा रहे हैं। बिहार को लेकर लेटेस्ट खबर निकलकर सामने आई है कि नीतीश कुमार ने बिहार में भी गठबंधन किया है और ये गठबंधन हुआ है भारतीय स्वराज मोर्चा के साथ। इतना ही नहीं, बिहार में सिर्फ JDU को मजबूत करने की कवायद नहीं कर रहे हैं नीतीश कुमार, दूसरे राज्यों में भी पैर पसारे जा रहे हैं। झारखंड में तो नीतीश कुमार अपना नया मोर्चा तैयार करने की तैयारी कर चुके हैं। खबर देखिए एबीपी की, इसमें लिखा भी हुआ है कि नीतीश कुमार बिगाड़ेंगे बीजेपी का खेल, नया मोर्चा बनाने के लिए इस बड़े नेता से मिलाया हाथ, कर चुके हैं मीटिंग। तो मीटिंग पर मीटिंग की जा रही है। नीतीश कुमार अपना नया मोर्चा तैयार कर रहे हैं। नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी के विरोधियों से मीटिंग कर रहे हैं और इन खबरों से इतना तो साफ होता हुआ नजर आ रहा है कि नीतीश कुमार ने पलटने की भूमिका तैयार कर ली है।
राजनीतिक विश्लेषकों का तो यहाँ तक कहना है कि नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी से पीछा छुड़ाने का दरवाजा ढूंढ रहे हैं, क्योंकि विधानसभा चुनावों में कैसे भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा साफ हो रहा है, ये रुझान अपने आप में साफ संकेत देते हुए नजर आ रहे हैं। और ऐसे में बिहार को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार किसी तरह का कोई रिस्क नहीं लेना चाहते हैं। बिहार में भी अगले साल विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। नीतीश कुमार अपनी कुर्सी बचाने के लिए किस हद तक जा सकते हैं, इतिहास अपने आप में गवाह है। तो ऐसे में सवाल ये खड़ा होता है कि क्या नीतीश कुमार पलटी मारने वाले हैं? क्या नीतीश कुमार ने संकेत देना शुरू कर दिया है? आखिर क्यों JDU ने संसदीय दल की बैठक में इंडिया ब्लॉक को सपोर्ट किया है? आखिर क्यों JDU की तरफ से मोदी पर दबाव बनाया जा रहा है? तो फिलहाल इन सभी सवालों के जवाब में आपको क्या लगता है, क्या आगामी विधानसभा चुनावों में होने वाली हार एनडीए की बड़ी हार साबित होगी? इन सभी खबरों पर, नीतीश कुमार के बदलते रंग पर आपकी क्या राय है? क्या नीतीश और चिराग मिलकर बिहार में बड़ा खेला करने वाले हैं? इस सवाल के जवाब में आप जो भी सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें। फिर मिलती हूँ अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।